Bitcoin के प्राइस में फ़िलहाल अभी तक कोई सुधार नहीं है। Bitcoin ट्रेड कर रहा है फिफ्टी एट थाउजेंड डॉलर के ऊपर और रिसेंटली जो प्राइस हाई गए थे Bitcoin के वो गए थे सिक्सटी फाइव थाउजेंड डॉलर तक और वहाँ से प्राइस गिरा तो कहाँ तक गिर गया, फिफ्टी सेवन थाउजेंड डॉलर तक, और अभी Bitcoin वहीं पे अटका हुआ है नीचे के लेवल पे। तो कुछ ज़्यादा ही प्राइस गिर चुका है और गेम हो चुका है, अच्छे खासे लिक्विडेशन कर दिए मार्केट ने। रात रात का टाइम कुछ ही घंटे बचे हैं क्योंकि सुबह फाइव थर्टी ए एम पे अगस्त मंथ क्लोज हो रहा है। तो उम्मीद है कि अगर रात में कुछ गेम हुआ तो साठ इकसठ तक आ सकते हैं, आएंगे तो ऊपर की तरफ आएंगे, ठीक है। क्यों? क्योंकि गेम तो पहले ही हो चुका है, डंप तो पहले ही बहुत आ चुका है प्राइस में, ठीक है। तो अगर नहीं भी आता साठ इकसठ पे क्लोजिंग हमको अगस्त मंथ की नहीं भी मिलती तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन आपको वेट करना पड़ेगा क्योंकि रात रात में कुछ ना कुछ यहाँ पे हो सकता है। और कल फर्स्ट सितंबर है, फर्स्ट सितंबर की मॉर्निंग पे भी हम नहीं जाएंगे। मॉर्निंग में भले ही मार्केट अगर डाउन रहता है, लेकिन कहते हैं ना धीरे धीरे पहला इंप्रेशन मार्केट हमेशा आपको बहकाने के लिए, भटकाने के लिए, फंसाने के लिए ही देता है और हमेशा मार्केट यही चाल चलता आया है। जुलाई का फर्स्ट वीक गिरा मार्केट, अगस्त का फर्स्ट वीक गिरा, सितंबर का फर्स्ट वीक मार्केट को पंप होना चाहिए जो हमको दिख रहा है चार्ट्स के अंदर। बाकी वेट करेंगे अगस्त मंथ की कैंडल क्लोजिंग का। पहली अपडेट फ्लॉकी इनू की तरफ से, snapshot for cat airdrop to Floki holders completed. We would like to announce that the snapshot for the cat airdrop to Floki holders has been completed. जो स्नैपशॉट वाला सिनेरियो था उसको कंप्लीट कर लिया है और the snapshot for Floki holders on Binance was taken on 29 August while the final snapshot for on-chain holder was taken at the same time. मतलब अब जो है कैट का एयर ड्रॉप फ्लॉकी होल्डर्स को मिलने वाला है। एक सबसे बड़ी अपडेट आ रही है, एक्स को बैन कर दिया है ब्राज़ील में, यानी Twitter जो अब एक्स हो चुका है, Brazil to fine anyone using a VPN to access X Twitter up to eight thousand eight hundred and seventy four dollar per day. ये बहुत बड़ी अपडेट। elon musk के कुछ यहाँ पे रिएक्शंस भी देखने को मिल रहे हैं, लेकिन वो रिएक्शन गजब के हैं। और ब्राज़ील यहाँ पे finally this follow today announcement of Brazil Supreme Court officially banning X in the country. तो ब्राज़ील में अब एक्स को बैन कर दिया गया और अगर कोई ब्राज़ील में एक्स को यूज़ करता है वीपीएन के थ्रू तो उस पर आठ हज़ार आठ सौ डॉलर का फ़ाइन भी लगेगा।
तकरीबन तकरीबन सात लाख रुपए का फ़ाइन, सात से आठ लाख के करीब फ़ाइन लगेगा। elon musk ने donald trump के साथ जब इंटरव्यू किया था तो तब donald trump ने कुछ भी नहीं कहा क्रिप्टो के बारे में। हालांकि उस इंटरव्यू में ज़्यादा कुछ क्रिप्टो Bitcoin की बात नहीं हुई थी, लेकिन Bitcoin कॉन्फ्रेंस में खुद donald trump ने कहा था कि यूनाइटेड स्टेट को क्रिप्टो कैपिटल बनाएंगे। और एक बार फिर से Donald Trump says he will make the United State the crypto capital of the planet. ये बहुत बड़ी लाइन है और बहुत बड़ी बात है। अगर donald trump इलेक्ट होते हैं, विन होते हैं इलेक्शन के अंदर, तो वो यूएसए को क्रिप्टो कैपिटल बना देंगे, crypto capital of the planet if elected president. ये बहुत बड़ी बात होगी और ये बहुत बड़ी स्टेटमेंट है। इसीलिए आने वाले दो तीन महीने इलेक्शंस का टाइम है और मार्केट के सेंटीमेंट भी काफ़ी अच्छे हैं, तो बड़ा इंटरेस्टिंग रहेगा सितंबर से नवंबर तक का टाइम। आपके क्या व्यूज़ हैं इसके ऊपर कि donald trump विन होंगे और विन होंगे तो क्या ऐसा हो पाएगा, यूएसए क्रिप्टो कैपिटल बन पाएगा, और बनेगा तो कैसे बनेगा? क्योंकि अगर बनेगा तो फिर cryptocurrency मार्केट के लिए सेंटीमेंट काफ़ी अच्छे हैं यहाँ पे। नेक्स्ट अपडेट है शिबा इनु और एफ ई टी, यानी ए आई का जो कॉइन है फेच ए आई, और एफ ई टी के कॉइन पिछले वन वीक के अंदर अच्छे प्राइस सर्ज हुए हैं। और the early shib buyer is swapping its losing shib position for the rising F E T. एक शिबा इनु का अर्ली बायर है ये, और इसने क्या किया है, in the past ten hour the whale swap 255 billion Shiba Inu 3.5 million dollar के for 3.1 million F E T. F E T में स्वैप कर लिए Shiba Inu, and this whale made a 145 million dollar profit from the first trading shib during the February 2021 से लेके जून 2022 तक। 145 मिलियन डॉलर का इसने, इस वेल ने Profit बनाया था शिबा इनु से, क्योंकि फरवरी 2021 में ख़रीद लिया था और 145 मिलियन डॉलर यानी 1100-1200 करोड़ रुपया लगा लीजिए, है ना, मतलब इतना, क्योंकि 145 मिलियन डॉलर को इंडियन रुपीज़ में कन्वर्ट करेंगे तो इतना बनेगा। It has an unrealised loss of 11 million dollar from the second trade since June 2024। अब इसने जून में ट्रेड लिया शिबा इनु में, और इस ट्रेड में इसको क्या हुआ, लॉस हुआ 11 मिलियन डॉलर का। Swapping seem to be a good move when F E T has pump 14% and the still and the whale still hold 713 billion Shiba Inu. इस वेल के पास अभी भी कहीं ना कहीं 713 बिलियन शिबा इनु की होल्डिंग्स पड़ी हैं 10 मिलियन डॉलर की, जिसमें से 255 बिलियन शिबा इनु इसने कन्वर्ट कर लिए एफ ई टी में। नेक्स्ट अपडेट है।
A whale institution deposit 2364 bitcoin. हो सकता है ये बाइंग हुई हो वेल इंस्टीट्यूशन की तरफ से। कितने Bitcoin? दो हज़ार तीन सौ चौंसठ, one hundred and forty million dollars के into Binance four hours ago. Last दिन पे मूवमेंट होना, प्राइस तो पहले ही गिर चुका है, तो कहीं ना कहीं बाइंग हो रही है, थोड़ा सा अलर्ट रहिए, प्राइस जल्दी हमको ऊपर जाता हुआ दिखेगा। सोलाना की वेल्स काफ़ी एक्टिव हैं पिछले कई दिनों से, 90,000 सोलाना, 50,000 सोलाना, इस तरह के हम ट्रांजैक्शंस मूव कर चुके हैं, मतलब आपके साथ जो है डिस्कस कर चुके हैं जो वेल के मूवमेंट हुए हैं। A whale institution unstake and withdrew one lakh thirty nine thousand Solana nineteen million dollar के टू डेज एगो। एक वेल ने यहाँ पे अनस्टेक किए और विड्रॉ कर लिए एक लाख चालीस हज़ार सोलाना, बीस मिलियन डॉलर के तकरीबन, और डिपॉजिट करती है ये वेल सोलाना को कहाँ पे? Binance पे, at a loss 5.5 million dollar in the past two days. The whale withdrew one lakh thirty eight thousand Solana twenty five million dollar के from Binance on July 2022 when the price was one eighty dollars. Next update है पेपे को लेके। पेपे की वेल ने भी कल मूवमेंट किया, 330 बिलियन पेपे डिपॉजिट किए 2.5 मिलियन डॉलर्स के to Kraken at a loss one hour ago. मतलब इस वेल ने भी लॉस बुक किया पेपे से, और इस वेल के पास 1 ट्रिलियन पेपे की होल्डिंग है 7.5 मिलियन डॉलर के, अभी भी होल्ड पे हैं, लेकिन 330 बिलियन पेपे को क्रैकन पे डिपॉजिट किया। The whale lost a total of three point three, three point one million dollar on Pepe. तो इस वेल को कहीं ना कहीं पेपे से लॉस झेलना पड़ा। लास्ट एंड फाइनल बात करेंगे Michael Saylor, true lover of bitcoin. बासठ हज़ार पैंसठ हज़ार पे भी माइक्रो स्ट्रेटजी Bitcoin बाय कर चुका है। आप देखो इनके पोस्ट Bitcoin को लेके हमेशा आते रहे, रहे हैं, और आज भी एक ट्वीट, एक पोस्ट Bitcoin एंड चिल, बासठ हज़ार पे भी माइक्रो स्ट्रेटजी खरीद के चिल कर रहा है, है ना। और आज अगर आप देखोगे माइकल सेलर के भी तेवर कुछ Bitcoin बाबा जैसे हैं। जी हाँ, Bitcoin बाबा बन के यहाँ पे जो है दिख रहे हैं माइकल सेलर, क्योंकि माइकल सेलर आप कह सकते हैं कि कहीं ना कहीं ट्रू लवर Bitcoin के। तो आज की इस वीडियो को हम करेंगे यहीं पे, बाकी अपडेट्स आपको मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। नीचे Telegram Channel का लिंक है, उसको ज़रूर ज्वाइन करें। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।